इस वक्त की बड़ी कवर आप देख रहे हैं खाणी दिन्योज 24 में मैं हूँ आपके साथ सीके सी कानपूर नगर में घोसित वीकेंड लॉकडाउन में कहीं दिखी मानोता की तस्वीर तो कहीं दिखे जिम्मेदार नदारत रात ख़वर कवरेज के लिए हमारे संबाद दाता जोरा जब ग्राउन रिपोर्टिंग की जा रही थी तो एक बहुत ही इंसानियत भरी तस्वीर सामने आई जहां गोबिन नगर के चौराहे पर रात की अंधेरे में चुपचाप अकेले खड़ा एक व्यक्ति रास्ते पर रिक्सा चालकों एवं फुटपात पर सोने वाले लोगों को भोजन की निसुलक विवस्ता करा रहा था देखें ये तस्वीर टुकाइब लाकर जो रास्ते पर गरीब में जो रहते है लिक्सा चालक है और तपात पर रहा है उनके खाने पिने ग्यक्ता लाए इसे कम एगज़ कंपे गोबिन नगर के इस चौराह करम को बिला आई एक तो किस से फास बाग चीए कि इसे लोगों के खाने की जो रहा है कि यहां पर इनों पर इनों भूचा समाला जाए तो एक यह बहुत बहुत बहुता कि निशाल निकलकर हमारे साहर कंदर से आ रही है कानपुर में ऐसे लोग यहां कुछ ऐसे लोग हैं कि नों ने आवसर मना रखा है कि हम गयां कि हम ब्लैक में दवाईों का कारूबार कर रहा है आक्सिजन किला तर डंप कर रहे हैं दूसरे तोर ऐसे भी चाहरे हमारे साहर में जो लोगों की मदद करने के लिए पिना किसी सोर के चिपचाप अपने तरीके से लोगों की मदद कर रहे हैं वहीं दूसरी और कानपुर नगर के रेलवे इस्टेशन पर आवेवस्ताओं का भंडार दिखा जहाएं एक और जिलाप्रसासन शक्त्री ये दिखा कि वहां से आने वाले यात्रियों में लोगों को घर आने जाने में दिक्कत ना हो तो सेंटर इस्टेशन से लोगों को अप भंगन करते साथ देखा जा सकता है और तो और लोग फुटपाथ पर लेटेने को मजबूर रेलवे का इंक्वाइरी सिस्टम भी कोविड-19 के नाम पर सिर्फ और सिर्फ खाना पोड़ती करें देखने को मिल दी वहीं दूसरी ओर जो व्यवस्ता यात्रियों को मुफ्त मि देनी चाहिए उसके लिए प्राइविट कंपनियां बैक सेनिटाइजेशन का कैम्प लगा कर व्यक्तियों और यात्रियों से प्रति बैक 10 रुपए के हिसाब से चार्ज भी वसूल कर रही है यहां बैक सेनिटाइजेशन बहुत सो लोग हैं जो बगार बैक सेनिटाइज की यह भी लोग जा रहे हैं यहां पर लफ्द है जैसे कि रात के समझों की लॉक्डाउन की इसकिया बनी हुए उस्ताप्देश वीप लिए और रात में लोग जो आ रहे हैं उनको जाने की समस इसलिए उत्ताप्देश सरकारें उनकानी पुसासन प्यार से यहां पर सिपी बसस की जिए उस्ताइम भी की गई है यह सारी चीज़े हैं कि कानपुर समय साथ लाइब जूड़ चुके समवादता उमेज भारगाउजी से जानने की को कौसिस करते हैं क्या इस्थितियां है कानपुर सिपी ने खड़े हुए हैं वहां जिला प्रसासन या सरकार के मार्ज़ं से कि व्यवसताइं की गई हैं तो प्तेना चाहूं गए हैं नहιं पर मसीरितिक सिपी जहाए कान्टू सेंटर में यात्रियों किस तुर अच्छा के लिए कोई भी सुबदाय नहीं है रेलवे ने किसी एक फर्म को यहाँ पर एक काम दे रखा है वो भी सिर्फ बैक सेंटाइजेशन का मैं कैमरामेन के माध्यम से कहूंगा मेरे पीछे दिखाने की कोशिस करें कि यहाँ पर जो प्राइबेट एक कोई फर्म है उसको दिया गया है बैक सरेखाई जिसके 10 रुपे चार्जेश भी पब्लिक से लिये जा रहे है इसके अत्रीक और कोई सुग्धा ती कही है यह राज सरकार यह दिखाई पसासंग की ओड़ने की तरफ से जो भी है वो तो रेलवे के बाहर की वे उस्ता है वो लगातार चाक चौबंद समझ में आ रही मगर रेलवे की तरफ से कोई भी वेउस्ता रेलवे स्टेशन पर न कि तना सक्री यह दिख रहा है आपको प्रसासं के नाम पर कहें तो मुझे अभी तक कोई भी फोस नहीं दिखा मैंने कई जीने आक्रिज्टे उसरे जो काउंड बने हुए है वहाँ पर मुझे कहीं भी रेलवे का कोई भी पुलिस बल या जी आर्पी कोई भी जवान मुझ प्याट जो लोकल खाना है उसका फोर्स चवरहाब पर बिल्कुल मुस्तायद है, लोकल का पुलिस यहां पुलिस ब Sex बहुत मुस्तायद है, लोगों से कोरोना की गैडलाइन्स पूरी करने की अफील की जा रही है, और लोगों के यात्तियों के कोई हासुदा ना है, खबर आ रहे हैं कानपूर से स्वास्त विभा की बहुत बड़ी लापरवाही आई सामने जहां संपूर देश के सास संपूर कानपूर नगर कोबिट 19 महामारी की चपेट में हैं तो दूसरी ओर मेडिकल कॉलेज हैलेट अस्पताल लोगों की जान के साथ कर रहा खिलवार खबर की कब्रेस के दौरान अस्पताल प्रिशाशन दौरा की जा रही तमाम खामिया एवं लापरवाही देखने को मिली ताजा मामला कानपूर नगर के इस्थित हैलेट होश्पिटल का है जहां पर करोना वार्ड और करोना आशुलेशन वार्ड बनाए गए हैं जहां पर नियूरो अतार असी रोग विभाग में बनाए गए COVID-19 वार्ड में साफ सफाई होने के बाद एवं कर्मचारियों द्वारा यूज किये गए ग्लप्स मास्क एवं PPE के यूज करने के बाद अनिस संक्रिमित अपसिस्ट पदार्थों के साथ वार्ड में लगी लिफ्ट के द्वारा नीचे लाकर गेट के पास पॉलितीन में पैक करके डाल दिया जाता है जिसे 24-24 घंटे भी जाने के बाद विवान से नहीं अटाया जा रहा जिबकि सैक्रों तीमारदार उस जगह से गुजरते हैं और वहीं उन पॉलितीन से रिस रहे तरल पदार्थों का जो पानी है फर्स फैल रहा है जिसके उपर से लोग गुजर रहे जो कि संक्रमर को हॉस्पिटल से समाज के बीच और अपने घर तक ले कर जाएंगे हमारे सम्मान दाता द्वारा दुफैर में भी इस चीज का खयाल रखने के लिए हॉस्पिटल प्रिशाशन के करमचारियों से अनुरोध किया गया था परन्तु रात में कवरेश के दौरान पहुचे पत्रकार को इस्थिती जसकी तस्मिल वह अपसिष्ट बस उस जगह से चंद इंच खिसका कर शटल के अंदर कर दिया गया था और COVID-19 आईशोलेशन वार्ड के आसपास स्वास्त करमचारियों द्वारा पहन कर टेकी गई PPE किट गलप्स आधी काफी मात्रा में पढ़े दिखें जबकि आईशोलेशन वार्ड के आसपास सैक्रो तिमारदार अपने परिजनों का हाल खबर लेने के लिए आते रहे वहीं दूसरी ओर आईशोलेशन वार्ड एवं हैलत में रोजवाना सैक्रो लोग तिमारदार आ रहे हैं जिनके सुरच्छा एवं सैनिटाइजेशन की वेबस्ता सैनिटाइजेशन टनल के द्वारा करने की वेबस्ता पिछले वर्स जब COVID-19 लहर देश में आई थी तबी की गई थी परन्तु एक वर्स भी नहीं वीता सैनिटाइजेशन टनल कबार के रूप में आईशोलेशन वार्ड के सामने पड़ा हो है यदि इस टनल को चालू कर दिया जा तो शायद हॉस्पिटल्स परिछेतर एवं प उम्तकाश के साथ शम्मान दाता उमेश भारगाउं की खास रिपोर्ट इस लहर में कानपुर नगर में जो हमारा यह आईसलेशन बार्ड बना हुआ है मेडिकल कालेज में यहाँ पर एक सेनिटाइजिंग मसीन लगाए गे थी मैं कैमरामन के महद्यम से कहूंगा उस सेनिटाइजिंग मसीन को दिखाए कि कि किस हालत में वह दूर्दसा में उसको मैं आएक कैमरामान के माधन दिखाऊंगा जाकर दिखाए कि किस तरीके से देखो आए मैं दिखाता हूं आपको यह देखी यह दूर्दसा आप भी उसके अन्दर की स्थिखाएंगे जये सब पूरा पंद पढ़ा हुआ इसमें काफी दिनों से कोई चहल कदमी नहीं मतलब कि काफी दिनों से ये बंद पड़ा हुआ बिल्कुल जो कि एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा प्रसुंचिन उठाता है कानपूर प्रशाशन के उपर की ये सनिटाइजिंग मसीन है जो कि इसलिए यहां लगाई गए थी कि जो भी लोग या तीमरदार यहां आ रहे हैं उनक का सेनिटाइजेशन उता रहे हैं और करोना का जो प्रकोफ है उसको रूखा जा सके कानपूर से कामड़ा परसंट ओम प्रकास के साथ उमेश भार गवागाई सियासी गल्यारों से लेकर खेल के मैदान तर एंटर्टेन्वेंट के तड़के से लेकर कारोबार के उतार चड़हाव तर मंदिरों में बश्ती घंटियों से लेकर दरगाह की नमास तर जर्म के दलदल के हर जूट का करेंगे पर्दा का पार यहां हर खबर उगलेंगी हर कातिल के राज खबर नहीं खबरों का सटीक पिशलेशन क्योंकि आप देख रहें अखड़ी दिन्यों स्ट्रटिफो